प्रवाइज करें लिए दोस्तों स्वागत आपका बिबिलियोफाइल इस्टडी सेंटर के ओंलेन प्लेटफॉर्म पर आज के इस class के अंदर अपन पढ़ने वाले है जो graph of राजस्थान की जो अपनी series चला रखिये उसके अपन पढ़ने वाले हैं राजस्थान का विस्तार क्या क्या इसके अंदर पढ़ेंगे वो भी आपको पता चल जाएगा पट इससे पहले अपन क्लास के अंदर दो टॉपिक अच्छे से कंप्रेट कर चुके हैं कौन सा सबसे पहले अपने पढ़ा राजस्थान की उत्पत्ती और इजिन ओफ राजस्थान और उसके बाद फिर अपने पढ़ा क्या राजस्थान की जो लोकेशन है जो राजस्थान की इस्थिती है है ना वो अपने पढ़ा जिसमें अक्षान्स रिखाओं के साब से कहां पर है या देशान्त रिखाओं के साब से कहां पर है तो ये दो topic अपन क्लास में अच्छे से पढ़ चुके हैं एक तो राजस्तान की उत्पत्ती और उसके बाद राजस्तान की इस्थिती फर्स्ट अपन ने पढ़ा origin of राजस्तान सेकेंड अपन ने पढ़ा जो location of एक तरीके से जो आपका राजस्तान है अब अपन क्या पढ़ने वाले हैं आज इस class के अंदर topic number अपन 3rd start कर रहे हैं वो पढ़ रहे हैं आपका राजस्तान का विस्तार expansion कहां कहां है राजस्तान का world के respect में, इंडिया के respect में हैं तो सारा अपन अच्छे से पढ़ने वाले हैं तो आओ, अपन इसके अंदर क्या क्या चीज़े पढ़ेंगे दोस्तों अपन राजस्तान के विस्तार वाले जोब अपन topic पढ़ेंगे तो इसके अंदर अपन 3 चीज़े पढ़ेंगे क्या क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले अपन पढ़ेंगे राजस्थान के एक शेत्रफल से लिटेड जो जो कुशन्स बनते हैं या जो जो बाते इसके अंदर समझने लायक है तो एक तो अपन कशेत्रफल बोले तो एरिया से समंदित सारी बाते पढ़ेंगे दूसरी दूसरी दोस्तों अपन पढ़ेंगे राजस्तान की boundary selected कि राजस्तान किस किस से boundary बनाता है अपनी सीमा किस किस से share करता है international boundary बनाता है तो किस से boundary share करता है या दूसरे राज्यों से boundary बनाता है तो किस से share करता है, कितनी share करता है जो कुछ भी सारा scene अपने इसके अंदर पढ़ेंगे और तीसरी चीज़ दोस्तो जो अपन इसके अंदर पढ़ेंगे वो क्या है वो अपन पढ़ेंगे राजस्थान की आकरती के शेप के उपर के रास्तान भाई दिखने में किस आकरती जैसा लगता है या रास्तान के जिलों से लिडिड है, के particular tan garden guard कैसा है दिखने में, या जूदपूर कैसा है दिखने में, या जैसल मिल कैसा है दिखने में, मैप में, ठीक है? तो इसके उपर जो question आते हैं, तो अपने इस topic के अंदर तीन चीजे पढ़ने वाले हैं, रास्तान का क्षेत्रफल, रास्तान की सीमा और रास्तान की आकरती बोले तो शेप अपन इसके अंदर पढ़ेंगे तो अपन शुरुवात करेंगे सबसे पहले कहां से अपन शुरुवात करेंगे रास्तान के क्षेत्रफल से लिडिट कि यहां से क्या क्या कोशिण बन सकते हैं आईए स्टाइट करते हैं देखते हैं क्या क्या कहानी नहीं है देखो दोस्तों समझाने के लिए पहले मैं आपको ये इंडिया का मैं दिखा रहा हूँ देखो समझने कोशिश का ना यह आपको इंडिया दिख रहा है आपसर बिलकुल इंडिया दिख रहा है तो उसमें फिर आपको अच्छे से ये भी दिख रहा होगा कि ये जो ये ये जो मैंने रैड कलर की बांटरी बनाई है ये ये क्या है तो अबसर ये है अपने पूरे इंडिया के अंदर अपना क्या ह ये पूरा इंडिया के अंदर अपना क्या है राजस्थान है राजस्थान है हाँ बाई बिलकुल राजस्थान है तो अपना में फोकस किस पर है राजस्थान पर तो ये जो फोकस है उस पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ अगर आपसे पूछा जाए कि राजस्थान तो फिर एरिया किलोमेटर स्क्वेर में आएगा और ओवियस सी बात है रास्तान इतना लंबा चोड़ा है तो कोई मीटर मीटर में तो अपन लेने से रहे लंबा ही चोड़ा है अपन लेंगे किस में किलोमेटर में तो किलोमेटर के अंदर अपन देखते हैं कि राजस्तान का एरिया कितना है या फिर अपन देखेंगे मील के अंदर होता ना एक मील तो एक मील के अंदर कितना एरिया है आपका अब देखते हैं क्यार क्या कहने निया तो दोस्तों अपन देखने वाले हैं राजस्तान का क्षित्रफल, बोलो क्या देखने वाले हैं, अपन देखने वाले हैं, राजस्तान का क्षित्रफल, राजस्तान का क्षित्रफल अगर अगर अपन बात करें, तो राजस्तान का क्षित्रफल, दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए, किलोमेटर स्क्वेर के मिल के अंदर एरिया कितना है तो फिर याद रखना रास्तान का एरिया है 132 139 ऐसे याद रखना 132 139 ऐसे याद रखना 132 139 139 ऐसे मीटर में बोलते हैं वैसे वैसे कई वार दूरी को मील या इंग्लिश में बोले तो माइल में भी तो बोलते हैं कितना होता है मैं आपको थोड़ी सी नौलिज के लिए बात बाता देता हूं देखना दोस्तों यह मील भी दो तरह के होता है देखो एक तो होता है जो अपन मील बोलते हैं है ना जो अपन जमीन वाला मील बोलते हैं है ना जो अपन जमीन वाला मील बोलते हैं वो तो दोस्तों एक मील होता है किसके बराबर वो एक मील होता है लगबग 1.609 किलोमेटर के बराबर। या तो एक मील बोल दो यह मीं या माई एक चीज अंडी में मील बोलते हैं इंगलिश में क्या बोलते हैं माई बोलते हैं तो वहाग सब सक्षयाइब कर दो एक मील और होता है जो आपको कभी परिशान करके याद रखना एक समुद्री मील भी होता है समुद्र में जो मील होता हुद देखो जमीन पर मैं बोलूँगा एक मील तो इसका मतलब मैं कितना चला हूँ समुद्री माइल भी बोलते हैं या इसको इंगलिश में नॉटिकल माइल भी बोलते हैं कंफ्यूज मत वाना क्या बोलते हैं इसको इसको नॉटिकल माइल इसको नॉटिकल माइल के नाम से भी जाना जाता है तो अपन तो रास्तान का जमीन वाले क्षित्रफल की बात कर रहे हैं तो यहां जमीन वाले माईल की बात कर रहे हैं वो एक माईल किसके बराबर होता है 1.609 किलोमेटर के बराबर होता है तो अब बात है एक माईल ही 132 139 mil square के बराबर इस इट ओके तो मैं उमीद गरता हूँ ये बात आपको समझ वह आगे होगी एरिया की अब समझो तो km2 में एरिया रास्तान का कितना है तो 3,42,249 km2 तो आपको एक चीज पता है इंडिया का एरिया लगबग पता है कितना है आपको अगर आपने थोड़ा बात पढ़ाई कियो ये तो रास्तान का है अगर आपसे पूछा जाए जो इंडिया है वो इंडिया का क्षित्रफिल कितना है तो अगर आपने कभी पढ़ाई कियो तो आपको पता है लगबग लगबग मोटा मोटी 32,87,000 32,87,000 है ना kilometer square Kilometer square 32,87,000 इंडिया का area 32,87,000 मैं बोलना चाहूं तो आप लगबगरude ये बगबग好好 32,87,000 है ना इंडिया का area 32,87,263 किलिमेटर square तो आप मोटा मोटी आपको पूछे अंदाजा लग रहा है कि इंडिया का area लगवग कितना है 32 lakh कितना य unintended है इंडिया के एरिया जब कि जबकी राजस्थान का कितना बातour लगवग राजस्थान का थीन लगवग 42 जय तो 32 लाक और पास जितना भी एरिया उसको कर मैं 100% मानों तो उसमें राजस्थान अकेला कितना cover करता है उसमें percentage के साब से राजस्थान कितना cover करता है तो लगभग अभी पही मैंने मोटा माटी बताया कितना तो इग्जेक्ट ही देता हूं 10.41 परसेंट कैसे आए मैं आपको बता दिया तो बता रास्तान के पास मोटा मोटी बोले तो 10 और एक्जेक्ट डेटा बोले तो 10.41 परसेंट अकला रास्तान एरिया कावर करता है क्षेत्रफल इतना किसी भी और दूसरे राज्य के पास नहीं है बाकि अब 28-28 राज्यों को देख लो आठ केंद्र शाषित प्रदेश युनिन टेरिटरीज को देख लो इतना एरिया किसी भी स्टेट के पास नहीं है इतना एरिया किसी के पास नहीं बिलकुल भी नहीं है त इंडिया का largest state है इंडिया का largest largest बोले तो सबसे बड़ा इंडिया का सबसे बड़ा state बोले तो क्या है राज्य क्षेत्रफल के साब से क्या सुरू से ही राजस्तान भारत का सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था क्षेत्रफल के साब से नहीं यह हुआ है कब से तो यह हुआ है दोस्तों आपके नवंबर 2000 से एक नवंबर 2000 से कैसे क्यों इससे पहले कौन था इससे पहले राजस्तान से भी बड़ा राज्य हुआ करता था कौन सा पता है मद्यपरदेश अच्छा क्यों तो फिर क्या हुआ ऐसा तो पहले मैं आपको बता देता हूँ देखो अगर आप यह देखोगे देखो यह मैं ग्रीन ग्रीन कलर का जो बना रहा हूँ यह आपको बता यह है आज का मद्यपरदेश यह क्या है बताओ यह है आज का मद्यपरदेश यह क्या है यह है आज का मद्यपरदेश सोचो ये MP और ये 36 गड़ ये दोनों मिला के पहले एक ही राज्य हुआ करते थे तो सोचो ये राजस्तान से भी बढ़ा है बिलकुर राजस्तान से भी बढ़ा है लेकिन एक नवंबर 2000 को क्या हुआ 36 गड़ अलग हुआ मद्यपर्देश फिर मद्यपर्देश के इतना सा बज गया और अब इससे बढ़ा हो गया करते राजस्तान तो राजस्तान भारत का सबसे बढ़ा राज्यत तो है इसमें कोई डाउट ही नहीं है लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कब से तो आप बता हूँ तो आपको अच्छे से पता होना है भारत का जो पच्ची स्वाराजे बता बहारत का जो 25 त स्टेट हो आपने कभी न कभी पढ़ा होगा तो आप यह कब बना था लगबग का आप के 30 माई चले तो किसी की marriage anniversary है और हो घूमने गया है बाता हुआ हो घूमने गया है जो गोओ घूमने गया है तो marriage anniversary में कौन सी marriage anniversary को special मनाने के लिए तो लोग 25 को थोड़ा ज़्यादा special मनाते ना तो पचीस वी marriage anniversary मनाने की लोग कहा गए है गए गए है तो भरत का 25 वराज्य है बताओ कौन सा गोवा फोड़ा से एक extra knowledge के लिए बता रहा हूँ वैसे कैसे आप लोग गयाद रखना है अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ आपका 26, 27, 28 वराज्य एक साथ तो ज़रा देखना क्या कहाने नहीं है तो ज़रा इदर देखो तो actually मैं आपको इसके लिए एक exact date पे लेके चलूँगा पहले तो exact year बता देता हूँ कौन सा है वर्ष 2000 उसमें exactly मैं आपको लेके चलता हूँ महीना महीना कौन सा है नवंबर कौन सा महीना है नवंबर महीना है उसमें मैं आपको तीन तारिक बता रहा हूँ कितनी तारिक बता रह एक तारिक, नौ तारिक और 15 तारिक, अच्छा, कौन-कौन से राज्य मिलते हैं, मैं आपको उताता हूँ, सबसे पहले हमको एक राज्य मिला, 36 गड़, कौन सा, 36 गड़, 36 गड़, बिल्कुल, किस से अलग हुआ, तो दोस्तों ये अलग हुआ था, मद्यपरदेश से, किस से क्या नाम है उसका, उसका नाम है उत्राखंड, और उत्राखंड को किस से अलग किया दोस्तों, तो उत्राखंड को जो अलग किया, वो किस से अलग किया, वो अलग किया, यूपी से, किस से, उत्राखंड राज्य बनाया, किस से, यूपी से बनाया, और 15 नौंबर को, जो हम को के बनाया तो जारखन को मेली अलग करके बनाया किस से बिहार से किस से अलग करके बनाया इसको बिहार से अलग करके नया राज़ बनाया कौन सा जारखन तो अब बताओ अगर आप से कोई पूछे क्या कि 25 स्वाराजे तो आपको मिल गया बताओ कौन सा गोवा तो बताओ य लाइन याद रुखना कोई बच्चा है जो चत परें तो उस बच्चे को पन बोलेगे क्या बोलेंगे उस बच्चे को आ हां चत से पर जा क्या बोलोगे नां यह 26 राजिया, 37 राजिया रहे कौनसा? 28 राजिया फिर अगर मैं आपको लेकर चलू तो अपन चलते हैं कब दो जून 2014 को भारत को 29 राजिय मिलता है और 29 राजिय मिला वो कौनसा राजिय मिला? वो उन्तीस राज्य मिला आपका तैलंगाना कौनसा राज्य मिला तो दोस्तों वो राज्य मिलता है आपका कौनसा तैलंगाना तैलंगाना बिल्कुल तैलंगाना मिला किससे अलग करके तो दोस्तों तैलंगाना जो अलग करके मिला वो अलग करके मिला किसे अंद्रप्रदेश से तेलंगाना किस्ते अलग करके बनाएं गया तो दोस्तो अक्टूबर 2019 को, 31 अक्टूबर 2019 को आपको पता ही है, जमू कश्मिर जो हमारा राज्य का हुआ करता था 2019 में, उससे राज्य का दर्जा छीन लिया गया और उससे एक केंदर शाषित परदेश बना दिया गया, हालांगे एक टुकड़ा करके एक नया केंदर शाषित अठाइस रह गया, लेकिन बाकी कैसे सिक्वेंस था वह मैंने आपको बता दिया, तो मैं तो क्या रामैट बता ही है मैंने इस लिए बता आ एंक अदिया बताना चारा था, बोलो clear है तो यह मैं उम्मीद करता हूँ याद है रह जाएगा आपको एक मेरिका महादेप औ ये अफ्रीकान ये एशियान उस्ट्रीलियान अंटाक्टिका समझने कोशिश भना तो आपको पता है दर्टी इस प्रुचव को anderen उपानोंगे तो आपको पता है यह जमीन के वह किते परशंट है तो आपको पता है जो जमीन है वह तो किते पर आप लोग में आप पर 20 नार imm term कितनी पर है इपके पिणा कितने पर बिए यह की बिए जितनी भी हमारी प्रुत्प्री पर जमिने उसको अगर में 100 पर सबनों उसमें उसमें अगर आपस पूचा जाए इंडिया कितनी पर एंडिया इंडिया इतनी भी जमीन उसको 100% मानें तो इंडिया है इंडिया के पास कितना परसंट जमीन है पूरे वर्ल्ड की जितनी भी जमीन है उसको मैं 100% मानो तो उसमें इंडिया के पास कितनी है मतलब पूरे विश्व में भारत का जो इस्तल भागे वो कितना है परसंटेज के साब से तो वर्ड में जो इंडिया के पास जमीन है दोस्तों वो है कितनी वो है आपकी 2.42 परसेंट बोलो कितनी है 2.42 परसेंट बोलो कितनी है 2.42 परसेंट देखो मैं क्या समझाना चाहिए जड़ा ध्यान से देखो तो पूरे अगर आपसे पूछा जाए पूरे वल्ड में है ना पूरे वल्ड के क्षित्रफल में पूरे वल्ड के क्षित्रफल में इंडिया का योगदान कितना है इंडिया का योगदान कितना है बता हो तो अब उसर पूरे वल्ड के क्षित्रफल में इंडिया का योगदान है 2.42 परसेंट चलो ठीक है अब यहां पूर इंडिया के शित्रफल में इंडिया के एडिया में शित्रफल एडिया की बात है में राजस्थान का योगदान किसका राजस्तान का कितना है यह सिर्फ इंडिया इंडिया के पास जितना भी है तो भी भी थुर्दे पहले में बता इंडिया की शित्र में राजस्तान के पास कितना है बताओ 10.41 परसेंट है तो अब अगर आपसे अगर ये वाली बात पूछ ली जाए तो क्या आप बताने में सक्षम नहीं हो, इस बार अगर आपसे ये पूछ लिया जाए, कि पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया नहीं, पूरे वल्ड में, इस बार अगर आपसे पूछा जाए, पूरे वल्ड में, पूरे विश्व में, पूरे वल्ड का योगदान किसमें एरिया में एरिया में तो कितना होगा तो इतनी तो आपको भी मैंच आती होगी इतनी तो आप में भी कॉमन सेंस होगी कि पहले तो बता पूरे वर्ल्ड में इंडिया कितना है तो पूरे वर्ल्ड में इंडिया कितना है 2.42 और इंडिया में इंडिया में रास्त्तान कितना है, तो जितनا इंडिया है, उसका 10% ये, तो पूरे व्ल्ड में अंडिया कितना है, 2%, 2.42%, उसका 10% निकालो, तो बतύ, तो 2.42 का 10% कितना हो जाएगा तो इसका हो जाएगा आपका कितना ये निकल जाएगा 2.42 इंटू बहुत बेसिक से बता रो 10 by 100 तो इसको जब solve करोगे तो ये कितना जाएगा बताओ ये आजाएगा 0.242 या फिर इसको बोल दो क्या बोल दो बताओ 0.25% तो मैं उम्मिद करता हूँ ये वाली बात भी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी clear है कि पूरे वर्ल्ड में रास्ताम के एक्षेतर फल्का कितना योगदान है तो 0.25% के आसपास लगभग इतना ही है कितना बताओ 0.25% के आसपास योगदान है और इसरस बिल्कुल होग 향 है चलो next आगे बड़ते हैं क्या कहानी जिर्ण देखो और इसके इनदर अगर अपको असफेदी बतादिया चलो अब इसके अंदर अगर अपन बात-कर त पो बता दिया अब आगे क्या कहानी वो जर्द देखो, आगे क्या कहानी यह है, कि अगर अपने से पूछा जाए, कि अपने से पूछा जाए, जो आपका अपना राजस्थान है, एरिया आपको पता चल गया, तो वर्ल्ड में कोई ऐसी देश है, कि देशो का ही एरिया लगबग उत्रही है, जितना आपने अपने राजस्थान का है, या उन देशों का वो पूरा देश है, लेकिन उनके पास इतना एरिया नहीं जितना के लिए राजस्थान के पास है, हाँ बिल्कुल, मैं आपको बता जेता हूं, लगबग दोस्ण, UNO मा आपको पता है, 193 देश है, 193, 195 के असपास लगबग योन उससे माने तपर आप देश है, उसमें से लगबग बता देता हूं, साथ 128-130 सम्थिंग ऐसे देश हैं, जिनका एरिया राजस्थान जितना भी नहीं है, उनका एरिया राजस्थान से भी क्या है, कम है, यास बिल्कुल दुम्या में लगबग 128-130 ऐसे देश है, जिनका एरिया राजस्थान जितना भी नहीं है, उनका एरिया राजस्थान से भी क कुछ questions आते हैं, तो आओ अपन देखते हैं, मैं आपको कुछ देश बता रहा हूँ, है ना, यहां मैं आपको कुछ देशों के नाम लिखूंगा, ठीक है, और यहां लिखूंगा, उनका एरिया राजस्तान के सेंस में क्या है, या राजस्तान का जो एरिया है, वो उनके सेंस में क्या है रास्तान का अक्षेत्रफल राजस्तान का एरिया इनके सेंस में क्या है आओ एक एक करके अपन्जा से देखें तो पहले में कुछ उन देशों के नाप बताऊंगा जिनका एरिया उतना ही है जितना उस देश का है मलब रास्तान के इकनम बराबर है जिसमें सबसे मैं आपको लेकर चलूंगा फिनलेट कौनसा देश है ये दोस्तों देश आपका NOT कौंसा देश है फिल नेट देश है फिल टेष्हाइब फिल लाएंड अगर आपने विश्यो का मान isso तरह गर देखा हूँ यह संक अमेरिका म Luke ये देश दिशीमिया अब Europe महाधीव अगर आप उंपर की तरफ चलोगे तो आपको तीन देश मिलेंगे बोलो ऐसे किते देश मिलेंगे तीन अगर आपने पड़े हो तो एक दो उंपर उत्री धुरूफ की तरफ नौर्थ पूल की तरफ तीन देश मिलते है उसमें सबसे इदर की तरफ जो देश म तो बीच मालंगे एस टोनेल आट वे अगरे देश आते हैं लेकिन इधर बाकी पूरा रूस तो मैं आपको क्या बताना चाहिए इनको सकंड़नेवियन कंट्रीज भी बोलते हैं तो नॉर्वेज स्वेडिन और ये भी आपने पढ़ा को नॉर्वेज स्वेडिन वो देश हैं जो कौनसे प्राइज देते हैं नोबल प्राइज देते हैं तो याद रखना नोबल प्राइज देने वाले देशों के बगल की तरफ इधर की तरफ देश पढ़ता है इसका नाव है फिलनेड इसका अरिया पता लगग कितना है 3, 38,000 किलो मेटर स्कुरे के क्या है आसपास एरिया है, और राजस्तान का कितने घ्राषै का लाओनों वेनल एक है, तो लग वग लग वग क्या बराबर हो गया है क्या बिल्कुल, सबसे नज्दिक अगर दुनिया मैं किसी देश नियए, राजस्तान कि नहीं कि अटिन रखन पूंट इस ल rak टो में टो सबसे नजी किसी देश का दूसरा गर आप से बोला जाए तो दोस्तों वह जर्मनी के राज़धानी कैरल इस नीका है ब्रली वह भी यह यूरोपन देश है यूरोप का एक देश है जर्मनी और इसका अक्षेत्रफ लगभग 3.57 लाख स्कुयर है तो लगभग 3.56 मोटा-मोटी बोले तो राजस्थान के बराबर ही है तो इसका एरिया भी याद रख नागर का भी पूछा जाए तो राजस्थान के बराबर वाले देशों में ही काउट करोंगे एक विए तीसर नमबर पर गर मैं आप से बोलूं तो वो देश है आपका जापान जापान का इरिया भी लगबग इतना यह तीन लाग से 13,000 गया स्पास मोटा मोटी बोले तो जापान का एरिया भी राजास्तान के क्या है बराबर है जापान है Bakpping इसे सै इसका विए इरिया रास्तान के लगवग बराबर मांते हैं ठीह कि Ep listening अगर अपने बोले, तो चौथा देश है आपका, कौन सा, नौर्वे, हाँ, नौर्वे का एरिया भी लगवग-लग, मोटा-मोटी देखे, तो लगवग-लग रास्तान के क्या है, बराबर है, अगला अगर अगर अपन देश देखे, तो अगला जो आपका देश है, वो है यह आपको बता देता हूं, तो याद रखना और याद रखना, यह सब के सब Europian देश है सिर्फ छोड़ का जापान को, जापान कहा है जापान कौन से माधीप माथ," एषया मैं," बाकि मैंने जित्ने मीं अभी देश लिखा है, सब सब कौन से देश है, यूरप माधीप के द कि यिरोप कोईटरेंट के देश Efendimiz मैं उम्मिद करता हूं याद रखोगे कि इनका एडिया हमीशा किसके बराबर एक साथन ty पालए प्रचान मेल यह पनो करो ब noi चे कर देना तो तो सबसे नजदिक रास्तामगेरिया किसके बराबर है, फिल्लेंट के बराबर है, बाकि इनका भी लगवग बराबर बोल देते हैं, बोलो एज़ेट ओके, आप लो सब ठीक है, परफेक्ट है, कोई इसमें इतना ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, इसके बाद अगर अपन बात करें, इसके बाद और अब कुछ और देशों से अगर अपन देखें, और कुछ देशों से अगर अपन देखें, फिर आपर लिखेंगे अपन क्या देश, इधर देखते हैं राजस्थान, राजस्तान का शेत्रफर, राजस्थान का शेत्रफ़, एरिया ऑफ राजस्थान, आओ देखते हैं क्या कहानी सबसे पहले अगर मैं इस बार देश्चों में बात करूँ, तो आपसे अगला जो देश में बोलने वाला हूँ, उस देश का नाम है ब्रिटेन क्या नाम है इस देश का नाम है Britain बिटेन के एरिया वैसे तो कर आप देखो के तो लगबग लगग राजस्थान के आपको डेड़ गुना मिलेगा पर डेड़ गुना क्या जरली आप्शन में आता नहीं है तो फिर अपन बोल देते हैं कि राजस्थान का दो गुना है मतलब ऐसे ब्रिटेन लगबग लगबग दू ब्रिटेन करें तब जाके complete बनता है क्या बनता है राजस्थान मतलब जाके कहीं बढ़ेंगा अपना क्या राजस्थान इसका मलब अपने पे जो ब्रिटेन राज करके गए हैं वो ख्यतरफवल में पूरा देश तो छोड़ो हमारे से राजस्थान राश्थान के क्या है आधे है और सोचो किया हमारे तो क्या हमारे देश ओर भी कितने सारे देशों पर राज किया था लेकिन अगर कभी पूछे, नेपाल के सेंस में रास्तान कितना है, तो हम तो दोस्तों, नेपाल से भी एक्षेतरफल में क्या है, ज़्यादा है, नेपाल का क्षेतरफल लगबग 1,7,000 के आसपास है, तो मोटा मोटी देखें, तो हमारा एक्षेतरफल राजस्तान, हमारा जो पांच श्रिलिंका मिलाना है तब जाके एक राज़तान बनता है इसका मतलब हमारा राज़तान श्रिलिंका का कितना गुना है यह याद रखना बहुत वार एकजाम पूछा रता है तो उसका पांच गुना है फाइफ टाइमस है जबकि जबकि एक देश पढ़ता इसराइल कि इतना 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 इत राजस्थान के अगले देखते हैं, राजस्थान के जिलों की बात करते हैं, तो शुरू में अपने देख लिया, कि राजस्थान के जिले, बताओ किते जिले हैं रास्थान में, किते डिस्टिक्स है रास्थान में, तो अब उलकसर आपने पढ़ा दिया, किते हैं, तो रास् जारे नहीं के तो हम exactly नहीं बता सकते कि क्या है क्या सीन नहीं है लेकिन हाँ अपनी समझ कि आदार पर अपन जो बता सकते वो मैं आपको बता रहा हूँ वो क्या है वो आप इदर देखो अगर अपन बात करें बड़े जिलों की किसकी बात करते कि पहले तो अपन देखते हैं सबसे बड़े जिले कौन से है राजस्थान के है ना बड़े जिले कौन से है राजस्थान के वो अगर आपन देखें और एक अगर आपन देखें के छोटे जिले कौन से है है ना बड़े जिले कौन से और छोटे जिले कौन से है तो बड़े जिले में देखें तो पहले अगर आप Χो क्यों गया देखो जो च्रूब में जाते जन संक्या क्या है ज़ yatogen हो अगरा हो। लेकिन वह में जन संक्या इतनी नहीं है टो जन संक्या जादा नहीं है। इसनल जन समें계 घंणा को nina तो यहां तो बता सकते हैं कि बड़े जिलो में तो भाइसब आप इसमें आज भी और चाहिए पहले के इसाब से भी देखो रास्तान का इसाबसे बड़ा जिला कौन सा है तो फर्स नवर पे तो कुन आएगा दोस्तों फर्स नवर पे आपका जैसल में आएगा बोलो क्लियर है तावल सर क्लियर है को दिक्कत नहीं है और यह याद रखना राश्तान का कितना परसेंट है लगबग तो यह राश्तान के एरिया का लगबग कितना परसेंट है तो यह राश्तान के एरिया का दोस्तों राश्तान के एरिया का यह लगबग 11.22 तो लगबग 11.22 परसेंट है यह क्या 11.22 है यह राश्तान के एरिया ए बात करें इसके बाद अगर अगर अपन बात करें इसके बाद अगर अपन बात करें तो जड़ा देखी क्या कहानी है इसके बाद अगर अगर अपन बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा जिला इसमें भी मैं कहूंगा जाता चेंज नहीं आगे देखो पहले के साब से रास्ता तब बीकानेर का कुछ इसा काटकर अनुब गड़ में मिला गया था जैसे दो तैसिले खास करके खाजवाला और छत्रगड लेकिन अक्टूबर के अंदर ही लगबग यह अगस्त में वासा लग होती तो फिर से भीकानेर में डाल दिया गया एक्जिक्ट दे भी तक नहीं पता चला क्या पूरा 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 डाला या कुछ इससा छोड़ा भी है या क्या है इसका पता नहीं चला है तो that's why मैं अभी बोलूँगा कि मोटा मोटी कह सकता है कि अभी कानेर के अरिया में ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है तो फिर लगबग अरिया तो वही 30,000 के आसपास ही होगा तो उतना अरिया और अभी किसी दूसरे जिले का है नहीं तो क्योंकि आपको ता बाढ़ मेर से लगब आदा या लगब उतना उतना हिसा काड़ के एक नया जिला बनाएगा बालो तरह अब पीछे कितना बाढ़ मेर बचा है क्या है क्या सी नहीं है तो उसमें थोड़ा कंफ्यूजन है फिर चौते नमर के आता था जोदपूर उसके भ अब अब नहीं कह सकते क्यों इतनी तो बुद्धिया आप में होनी चीया कि अब तो उससे जो चोटे उससे तो उससे जो उससे 2 फ्थटे मिलेंगे कौन उससे तो छोटे मिलेंगे अपने कौन से उससे छोटे दोस्तों मिलेंगे आप एक बात बताओ अपने देखा यह जैपुर है कौन सा बता दोस्तों यह जैपुर है यह जैपुर जिला है बिल्कुल जैपुर जिला है तो दोस्तों इसी जैपुर जिले के अंदर जो सिट City वाला इसा है कौन सा है दोस्तों जो किरा City City वाला इसा है कि एक नया जिला बना है जैपूर शहरी तो यह भार हो है इरिया आ यह भर यह नहीं से यह ज्यू पापुर्ट नैंग्ट ihan आ यहाँ जैसे आपको पता है, यह जिला है कौन पर एक तो बनाया है, जोदपूरbund गरम है और एक बता दोस्तो बीच में इसमें भी तो जिला बनाया है, में कौन सा जोदपूर, शहरी, इसमें बस कंफूजन है, कि जोदपूर अब इस डेटा तो आया नहीं अभी तक तो जोदपूर शेहरी ज्यादा चोटा है कि जैपूर शेहरी ज्यादा चोटा है शेहरी बोले तो अर्बन तो जैपूर अर्बन ज्यादा चोटा है कि जोदपूर अर्बन ज्यादा चोटा है इसमें confusion है अभी तक लेटा नहीं आया तो बता नहीं सकते हैं तो होगा तो इन में से फर्स सेकंड पर यही आएंगे फिर आपको कोई दूसरा आएगा दू-दू अगरा इस तरह से को आएगा तो अभी तक आया नहीं है इसलिए दोस्तों अपन छोटे में तो आज भी नहीं कह सकते के छोटा जिला कौन सा अरे बात आ रहे हैं समझ में जब आएगा तो या तो होगा जैपुर्शेरी या होगा जोद पुर्शेरी जो भी होगा फर्स सेकंड नमर पर यह होगा बाकी जब लेट आयागा तो आपन पढ़ेंगे तो अभी इसके अंदर अपन इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिख सकते तो दोस्तों एरिया से लेड़ आपको बस इतनी जानकारी होनी चीए कि रास्तान का एरिया कितना है किलोमेटर स्क्वेर में कितना मील स्क्वेर के अंदर कितना फिर पूरे वर्ल्ड में रास्तान कितना पसेंट रखता है या इंडिया के सेंस में कितना पसेंट रखता है फिर रास्तान के चुब बढ़ी चुब बता सकते हैं वो तो ख्षेत्रफल में बस अपने को फिला इतना ही पढ़ना ख्षेत्रफल में बस अपने को इतना ही पढ़ना ओके? थेंक्यू